ऑल राइट एवरीवन, तो आज के वेबिनार में हम स्टार्ट करेंगे, अपना मार्केट का एनालिसिस करेंगे, जिसमें आपके कुछ पेयर्स लेंगे जो फॉरेक्स ट्रेड करते हैं उनके लिए यूरो यूएसडी, जीबीपी यूएसडी और इंडियन स्टॉक मार्केट के लिए निफ्टी, बैंक निफ्टी का एनालिसिस करेंगे, गोल्ड का एनालिसिस करेंगे, साथ में बिटकॉइन का भी एनालिसिस करेंगे। तो जो भी मेजर पेयर हैं उनका एनालिसिस करेंगे और वन बाय वन देखते हैं कि उसमें क्या पॉसिबल सिनारियो है और हम आने वाले वीक में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, आने वाले वीक्स में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद में कुछ question answer one by one जितना पॉसिबल हो सकते हैं आपके क्वेश्चन आंसर भी पिकअप करेंगे। Okay, so first of all, I'm going to uh, disable the chat section because so many uh, question answer right now. So I'm not able to uh, read your question answer while I'm uh, doing back testing and analysis, markup, everything, right? So let's uh, close this one and uh, जब ये वेबिनार का एनालिसिस एंड हो जाएगा उसके बाद में इसको एनेबल कर देंगे आपके क्वेश्चन आंसर के लिए, राइट? तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम most requested and most tradable pair euro USD forex market में जो लोग भी ट्रेड करते हैं उनके लिए सबसे जो ट्रेडेबल पेयर है वो है यूरो यूएसडी, क्योंकि यूरो यूएसडी में काफ़ी लोग ट्रेड करते हैं। इसको एक हायर टाइम फ्रेम से स्ट्रक्चर समझते हैं कि इसमें क्या स्टोरी है और उसके बाद में इसको हम लोअर टाइम फ्रेम में समझते हैं और उसके बाद हम नेक्स्ट पेयर लेंगे। तो इसको सबसे पहले ना एक हायर टाइम फ्रेम से समझ लेते हैं कि अभी इसमें क्या पॉसिबल सिनारियो है और हम आने वाले दिनों में, वीक्स में इसमें क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देखो मार्केट का मोमेंटम अगर आप पिछले का देखोगे ये काफ़ी डाउन ट्रेंड की तरफ, नीचे की तरफ ड्रॉप हुआ था और अभी इसमें एक बुलिश मोमेंटम आया है जो कि करंट प्राइस एक्शन है वो एक बुलिश इंडिकेशन दे रहा है कि मार्केट इसमें कंटिन्यू ऊपर जाने वाला है। बट अगर आप पीछे का जो भी इसका प्राइस का बिहेवियर है वो अगर आप समझोगे तो जो प्रीवियस इसके जो स्ट्रक्चर बना था lower lows and lower high, ये स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ, again create a new lower lows and lower high, again break किया lower lows and lower high and again lower lows, right. तो ये इस तरीके से इसके स्ट्रक्चर बने थे। ये आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ और ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर में आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, मार्केट में क्लोजिंग होना ज़रूरी है। जब तक प्राइस क्लोजिंग नहीं देगा वो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं होगा, वो आपका जस्ट लिक्विडिटी स्वीप हो जाएगा। जब तक क्लोजिंग देगा तभी आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होगा और ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद ही आपको इंड्यूसमेंट देखना है, राइट।
ये सारे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हैं। अभी मार्केट ने क्या करा, यहाँ से टर्न किया, इस हाई को ब्रेक किया, क्लोज कर दिया। ये आपका हो गया चौक। ये चौक इसलिए है क्योंकि ये आपका मेजर ट्रेंड है, इसलिए यहाँ पे चौक हुआ और यहाँ पे क्लोजिंग होना ज़रूरी है। बट ये चीज़ एप्लीकेबल जब नहीं होती जब आप लोअर टाइम फ्रेम में एंट्री लेते हो, उस टाइम पे अगर चौक क्रिएट होता है तो वहाँ पे स्वीप करे या फिर क्लोजिंग दे, दोनों केसेस में वैलिड होता है वो लोअर टाइम फ्रेम में। बट हायर टाइम फ्रेम में मार्केट में जो प्राइस है उसकी क्लोजिंग होना काफ़ी ज़रूरी है। अभी ये चौक हुआ, चौक होने के बाद में आपको सिंपली क्या करना है, स्ट्रक्चर आपका चेंज हुआ बेरिश से बुलिश के लिए। अब आपका हायर हाई कंफर्म करना है। अब हायर हाई इस लेग में अगर आप देखोगे ये पूरा सिंगल लेग मूव है, राइट। यहाँ पे मार्केट ने किसी भी पुल बैक को यहाँ पे कंसीडर नहीं किया, यहाँ पे जाकर के पुल बैक लिया है और जब मार्केट पुल बैक लेता है तभी आपका हायर हाई कंफर्म होता है। ये आपका जो है हायर हाई बन गया और जब मार्केट आपका हायर हाई क्रिएट करता है तो मार्केट लेता है आपका इंड्यूसमेंट। इंड्यूसमेंट इस वाले केसेस में कहाँ पे, ये वाला जो पुल बैक है ये आपका हो गया इंड्यूसमेंट। तो मार्केट ने इंड्यूसमेंट लिया तब जाकर के आपका जो पुल बैक है वो कंफर्म हो गया है और इस तरीके से, राइट, ये आपका हो गया इंड्यूसमेंट। ओके, और इसी तरीके से आपका जो बीआरएस स्ट्रक्चर था उसमें भी ये आपके इंड्यूसमेंट है, ये पुल बैक। इंड्यूसमेंट का बेसिकली मतलब होता है ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर के बाद जो फर्स्ट रिसेंट जो पुल बैक होता है उसी को इंड्यूसमेंट बोला जाता है, राइट। यहाँ पे देखोगे ये वाला इंड्यूसमेंट हुआ था और यहाँ पे ये इंड्यूसमेंट हुआ है, राइट। अगेन चौक हुआ और चौक होने के बाद मार्केट कंटिन्यू ऊपर गया है और पुल बैक होने के लिए एटलीस्ट प्रीवियस कैंडल का हाई लो ब्रेक होना ज़रूरी है, तभी जाकर के आपका जो वैलिड इंड्यूसमेंट है वो कंफर्म होता है। अगेन मार्केट पुश किया डाउन साइड की तरफ, ये आपका लोवेस्ट पॉइंट है, ये हायर लो हो गया। बट ये हायर लो यहाँ पे क्यों हुआ? फर्स्ट ऑफ ऑल आपको देखना होगा जो आपका प्रीवियस स्ट्रक्चर था उसने मार्केट को ब्रेक किया नहीं किया। तो यहाँ पे मार्केट ने इसको कंप्लीटली ब्रेक कर दिया और जब मार्केट इसको ब्रेक कर देगा ये आपका हो जाएगा बॉस ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। क्यों? क्योंकि मार्केट अब आपका बुलिश ट्रेंड में है, ये आपका कंटिन्यूशन है, ये बुलिश ट्रेंड में हो गया, ये आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, राइट। मार्केट आपका बेरिश हो या बुलिश हो, कंटिन्यूशन में आपका जब ब्रेक करता है कंटिन्यू तो उसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर बोला जाता है जनरली, राइट। और जो फर्स्ट पुल बैक होता है जो ब्रेक करता है, सॉरी फर्स्ट स्ट्रक्चर जो शिफ्ट होता है उसको चौक बोला जाता है। वो आपका बुलिश हो या बेरिश मार्केट, जैसे ही बेरिश से बुलिश किया तो फर्स्ट जो pull back first structure break किया वो चौक हो गया आपका। अब आपका स्ट्रक्चर कंटिन्यू ऊपर जा रहा है तो ये आपका बुलिश रहेगा। जब भी मार्केट ब्रेक करेगा प्रीवियस हाई को वो आपका बॉस होगा जब तक कि मेन लो ब्रेक ना हो जाए, राइट। अब यहाँ पे अगर आप इंडिकेशन देखोगे कि अभी की जो इंडिकेशन है वो क्या है, यहाँ पे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्केट ने क्लोजिंग दिया, क्लोजिंग दिया तो ये आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंफर्म हुआ, और जब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंफर्म होता है तब जाकर के आपका हायर लो कंफर्म होता है। जो लोवेस्ट पॉइंट होता है वो आपका हायर लो होता है, जो कि यहाँ पे, राइट। ये आपका लोवेस्ट पॉइंट है, मार्केट ऊपर गया। अगेन मार्केट ने क्या किया, आपका इंड्यूसमेंट लिया। इंड्यूसमेंट कहाँ लिया, इस वाले प्राइस पॉइंट पे, क्योंकि ये पुल बैक है, पुल बैक मार्केट ने लिया, एक्चुअली ये वाला लिया, राइट, क्योंकि ये हाई ने भी इस कैंडल को ब्रेक नहीं किया है, राइट। तो ये हाईएस्ट पॉइंट आपका ये वाला है, राइट। ये आपका हायर हाई हो गया, पुल बैक लिया, आपका हायर हाई कंफर्म हो गया, मार्केट पुश किया, एक्सट्रीम टाइप किया एंड कंटिन्यू को हायर। अगेन क्या करा मार्केट ने, इसको ब्रेक किया, ब्रेक करके इसके बाद क्लोजिंग दिया। जब क्लोजिंग दे जाएगा तो क्या होगा, आपका हायर लो आपका कंफर्म हो जाएगा। हायर लो आपका जो लोवेस्ट पॉइंट होगा वही आपका हायर लो बोलेंगे। तो ये वाला पॉइंट आपका हायर लो हो गया। अभी के जो स्ट्रक्चर है, अभी के जो सिनारियो, वो इसमें क्या पॉसिबल है, हमें चाहिए inducement to confirm higher high. अभी ये आपका हायर हाई कंफर्म नहीं है जब तक कि मार्केट इंड्यूसमेंट नहीं लेगा। इस वाली लेग में अगर आप देखोगे तो इंड्यूसमेंट कहाँ पे है, राइट। इस वाले केसेस में आपका जो इंड्यूसमेंट है वो कहाँ पे है, इंड्यूसमेंट इस वाले पॉइंट पे है, राइट। ये आपका इंड्यूसमेंट है, ओके। मार्केट को ये इंड्यूसमेंट लेना जरूरी है। जब मार्केट ये इंड्यूसमेंट ले लेगा तब आपका हायर हाई कंफर्म होगा। अगर नहीं लेता है तो क्या होता है, उस केसेस में मार्केट ऊपर जाएगा, इस हाई को भी ब्रेक कर दे, मे बी यहाँ पे एक इंड्यूसमेंट क्रिएट हो जाए तो वो ले ले, तब जाकर के आपका हायर हाई कंफर्म हो जाएगा। या फिर मार्केट नीचे आने के बाद इसको ले ले, राइट, तब भी आपका हायर हाई कंफर्म हो जाएगा। बट अभी का जो स्ट्रक्चर है उसमें हायर हाई कंफर्म नहीं हुआ है, ओके। बट आपका ये वाला ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंफर्म हो गया क्योंकि प्रीवियस हाई ब्रेक किया, क्लोजिंग दे दी है। तो अभी के जो इसमें पॉसिबल सिनेरियो वो क्या है, सिंपली अभी हम बाय या सेल करते हैं तो मार्केट में ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो, मतलब स्ट्रक्चर शिफ्ट हो, उसके बाद में आपको वेट करना होता है इंड्यूसमेंट लेने का। मार्केट इंड्यूसमेंट या फिर लिक्विडिटी ग्रैब कर देगा, तब भी जाकर के आपको पीओआई आइडेंटिफाई करना है और वहां पे आपको एंट्री लेना है। ये तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है। तो ये आपका इंड्यूसमेंट हो गया, राइट। अब मार्केट में ये इंड्यूसमेंट लेने के बाद आपको देखना होगा यहाँ से यहाँ तक कहाँ पे आपका अनमिटिगेटेड ऑर्डर ब्लॉक है। इस वाले केसेस में देखोगे तो बहुत सारे ऑर्डर ब्लॉक हैं जो कि ऑलरेडी मिटिगेट हो चुके हैं। मिटिगेट का मतलब होता है जहाँ पे इम्बैलेंस नहीं बचा हो, मतलब सब कुछ वहाँ पे मिटिगेट हो गया है। यहाँ पे देखोगे तो आप हर एक ऑर्डर ब्लॉक यहाँ पे मिटिगेट हो गया है, राइट। हर एक ऑर्डर ब्लॉक मिटिगेट हो गया है, यहाँ पे कुछ भी इम्बैलेंस नहीं। इसका मतलब यहाँ पे हम कोई भी ऑर्डर ब्लॉक यूज नहीं कर सकते और यहाँ पे कुछ भी ऐसा वैलिड जोन नहीं है जहाँ पे हम इसको बाय कर सकें, करेक्ट। तो इस केसेस में क्या करोगे जब आपके पास में कोई ऑर्डर ब्लॉक नहीं है, आप बाय या सेल कर सकते हो, वो भी इंड्यूसमेंट लेने के बाद, क्योंकि इंड्यूसमेंट का मतलब होता है लिक्विडिटी ग्रैब करना। मेन जो पर्सपेक्टिव है वो आपको याद रखना है कि इंड्यूसमेंट इंपॉर्टेंट है compare to the order block. Order block सब कुछ नहीं है, लेकिन लिक्विडिटी और इंड्यूसमेंट बहुत कुछ है एसएमसी में, वो लेना ज़रूरी है। जब मार्केट उसको ग्रैब करेगा और ब्रेक करेगा या फिर उसको स्वीप करेगा तब जाकर आप उसमें बाय सेल कर सकते हो। ऑर्डर ब्लॉक इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है। ऑर्डर ब्लॉक जस्ट हम लेते हैं एक रिफाइनमेंट के लिए, एक एरिया मिल जाता है जिससे आप बाय या सेल कर सकते हो एक जोन पे। अब यहाँ पे कोई ऑर्डर ब्लॉक नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे ट्रेड नहीं ले सकते, आप ले सकते हो ट्रेड। जब ये इंड्यूसमेंट यहाँ पे लेगा, इसको स्वीप कर दे और यहाँ पे single candle order block create कर दे, तब आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। दूसरा ये अगर इसको स्वीप कर दे, स्वीप करने के बाद में लोअर टाइम फ्रेम में चौक बॉस फ्लिप कुछ भी बना दे तब भी आप ले सकते हो। ये डेली टाइम फ्रेम है तो एटलीस्ट आपको वन आवर टाइम फ्रेम का यहाँ पे चौक या फिर फ्लिप लेना होगा, तब आप यहाँ पे बाय कर सकते हो। ये तो हो गया आपका स्ट्रक्चर को हायर टाइम फ्रेम से लोअर टाइम फ्रेम में। बट अभी की जो सिचुएशन है उसमें क्या है, उसमें देखो दो चीजें हैं। पहला ये जो माइनर स्ट्रक्चर यहाँ पे स्वीप किया है, इसका मतलब ये है कि जब यहाँ पे इसको स्वीप किया है, ये वाला जोन है, यहाँ पे प्राइस टैप करेगा और यहाँ से रिएक्शन देखने को आपको मिलेगा ऊपर की तरफ। वो चाहे आपका कंटिन्यू ऊपर भी जा सकता है इस हाई को ब्रेक करके, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं होगा ये बॉस हो जाएगा, ये बॉस नहीं होगा क्योंकि इंड्यूसमेंट ले लिया है। उस केसेस में ये होता है कि मार्केट ऊपर जा करके इस इंड्यूसमेंट को ले और फिर मार्केट इधर टैप करे इस टाइप से और फिर कंटिन्यू हो हायर, तो ये आपका हायर हाई बन जाएगा, ये आपका हायर लो बन जाएगा, ये आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर बन जाएगा। ये आपका नेक्स्ट पॉसिबल सिनेरियो रहेगा। अगर मार्केट ये भी नहीं लेता है तो उस केसेस में ये रहता है कि मार्केट आपका यहाँ पे आए फिर नीचे आ जाए, ये आपका इंड्यूसमेंट, ये स्वीप, ये मीटिंग किया, यहाँ पे आप एंट्री ली और उसके बाद में फिर ये कंटिन्यू ऊपर जाए या फिर इसको कंटिन्यू ब्रेक कर दे इस वाले लो को और यहाँ पे एक चौक क्रिएट कर दे। फिर उसके इसमें यही होगा, इंड्यूसमेंट ले मार्केट, मिटिगेट करे और फिर सेल। मेन चीज आपको चौक बॉस फ्लिप जो भी बनेगा सिचुएशन, उस केसेस में आपको इंड्यूसमेंट लेना जरूरी है और इंड्यूसमेंट लेने के बाद ही आपको एंट्री लेनी है, राइट। अभी की सिचुएशन देखोगे तो ओवरऑल आपका बेरिश ट्रेंड है। अब आपको देखना होगा ये आपका लोएस्ट पॉइंट है जो कि लेना कंपलसरी है, तब जाकर के आप इसमें ट्रेड कर सकते हो। एटलीस्ट मार्केट को ये ऑर्डर ब्लॉक तो मिटिगेट करना ही है, तब जाकर के आप इसमें बाय कर सकते हो शॉर्ट टर्म के लिए। और रिमेंबर आपको ये ध्यान रखना है, ये आपका डिसीजनल पीवाई है और हाई प्रोबेबिलिटी पीवाई आपका ये वाला है जो कि बॉटम पे इंड्यूसमेंट, क्योंकि यहाँ पे प्राइस ने क्या है इंड्यूसमेंट लेगा तब जाकर के आपकी हाई प्रोबेबिलिटी बाय बनेगी। ऊपर वाले रेड जो एरिया मार्क किया है, रेड का मतलब ये डिसीजनल है और जो आपका पर्पल कलर है ये आपका हाई प्रोबेबिलिटी है फॉर बाय। ओके, तो अभी इसको हम लोअर टाइम फ्रेम में देखते हैं एक बार इसे वन आवर के टाइम फ्रेम में।
ये आपका वन आवर का टाइम फ्रेम है। वन आवर के टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे मार्केट का जो डायरेक्शन है वो ओवरऑल पूरा का पूरा बेरिश डायरेक्शन में है। और जब मार्केट आपका बेरिश इंडिकेशन में है, इसका मतलब आप यहाँ पे बाय नहीं कर सकते, बट आप सेल कर सकते हो। बाय करोगे तो फिर शॉर्ट टर्म के लिए कर सकते हो, बट हाई प्रोबेबिलिटी होता है वो सेल होता है, क्योंकि मार्केट का डायरेक्शन आपका हायर टाइम फ्रेम बेरिश है, राइट। तो अगर यहाँ पे आप स्ट्रक्चर मैपिंग करोगे तो जो आपका प्रीवियस स्ट्रक्चर है वो लोएस्ट पॉइंट, वो आपका ये लोअर लो था, ये आपका लोअर हाई, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कर दिया। मैं इसको एक बार, ये आपका हो गया ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, ओके। अब ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद में आपको सिंपली अगेन चाहिए लोअर लो। लोअर लो कहाँ पे है आपका? ये वाला पॉइंट। ये लोअर लो क्यों हो गया? क्योंकि मार्केट ने लिया आपका इंड्यूसमेंट। अब इंड्यूसमेंट किस पॉइंट पे? ये वाला। इंड्यूसमेंट का बेसिकली मतलब होता है जो फर्स्ट पुल बैक होता है आफ्टर ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, वो आपका इंड्यूसमेंट होता है, राइट। तो यहाँ पे ये वाला पॉइंट आपका हो गया इंड्यूसमेंट का, ओके। मार्केट ने इंड्यूसमेंट लिया, पुश किया, नीचे की तरफ ब्रेक किया और ये आपका हो गया अगेन ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर और ये क्लोजिंग दे दी। अब क्या हुआ, ये आपका हो गया लोअर हाई, क्योंकि ये आपका हाईएस्ट पॉइंट है। ब्रेक किया, अगेन न्यू लोअर लो यहाँ पे कंफर्म कर दिया। अब ये कंफर्म कर दिया, आपको इंड्यूसमेंट देखना है। अब इंड्यूसमेंट कहाँ पे मिलेगा आपका? फर्स्ट पुल बैक, जो कि यहाँ पे स्वीप किया, माइनर रिएक्शन भी दिया यहाँ पे मार्केट ने इस वाले प्राइस पॉइंट पे रिएक्शन दिया, ड्रॉप किया, बट लो ब्रेक नहीं कर पाया। इसका मतलब क्या है कि आपका जो एक्सट्रीम जोन है वहां पे मार्केट जाने की प्रोबेबिलिटी है। अब आपको एक्सट्रीम कहाँ पे मिलेगा? एक्सट्रीम आपको टॉप से स्टार्ट करना होता है। यहाँ पे अब यहाँ से स्टार्ट करोगे तो जो भी पॉसिबल ऑर्डर ब्लॉक या जोन है ये सारे मिटिगेट हो चुके हैं, सिर्फ ये अनमिटिगेटेड शेडो है जो कि अभी मिटिगेट नहीं हुई है, राइट। चाहे तो आप इसको पूरा जोन को मार्क कर सकते हो इस टाइप से, राइट। रिफाइनमेंट के लिए आप इस शैडो को यूज कर सकते हो और शैडो जब आपको यूज करनी होती है तो उस केसेस में शैडो स्वीप होने चाहिए। दूसरी चीज ये कि वो शैडो अनमिटिगेटेड होना चाहिए, लॉन्ग शैडो होना चाहिए, तब वो आप यूज कर सकते हो। बेसिकली आप ये पूरी कैंडल भी यूज कर सकते हैं और ये शैडो भी यूज कर सकते हैं। शैडो का मतलब ये होता है कि आप रिफाइन कर रहे हो, उसमें ये रहता है कि आपका जो रिस्क रिवॉर्ड है वो काफी बढ़ जाता है। बट अगर आप पूरा जोन लोगे तो उसमें ये रहता है आपका रिस्क रिवॉर्ड कम हो जाता है, बट मिटिगेशन की प्रोबेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। शैडो में समटाइम मिटिगेट होगा, समटाइम नहीं होगा। तो ये दोनों चीज़ आपको देखना होगा कि आपको क्या सुटेबल रहता है। बेसिकली ज़्यादातर अगर लॉन्ग शैडो है तो I will recommend it कि आप शैडो को यूज़ करें फॉर रिफाइनमेंट के लिए। जब प्राइस वहाँ टाइप करें, लोअर टाइम फ्रेम का कंफर्मेशन ले, आप वहाँ पे एंट्री बना सकते हो।
राइट। अब ये हो गया। अगर आप इस वाले केसेस को भी यहाँ से एक ही बारी से ये वाला जोन है, ये आपका वन आवर का टाइम फ्रेम है, आपको यहाँ पे फाइव मिनट में जाना है। फाइव मिनट का स्ट्रक्चर अगर आप नोटिस करोगे तो क्या हुआ, टैप किया, यहाँ पे आप लोअर टाइम फ्रेम में जाओगे, चौक या फ्लिप या स्वीप कुछ भी करे तब आप वहाँ पे सेटअप बना सकते हो सेल के लिए। और सेल बनाने के बाद में आपका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो आपका फर्स्ट पुल बैक होगा, जो कि इस वाले प्राइस पॉइंट पे, राइट। ये आपका हो गया पहला टारगेट, राइट। ये आपका पहला टारगेट होगा। मेन टारगेट आपका किधर होगा, मेन टारगेट आपका होगा ये वाला जो मेन लो है ये वाला, और फाइनल टारगेट राइट वाला, राइट। तो ये तीन टारगेट है, बट मेनली जो टारगेट आपको यूज करना है वो ये वाला करना है, फर्स्ट पुल बैक। अब आपको चलते हैं लोअर टाइम फ्रेम में, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में लेकर के। फाइव मिनट के अगर टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे यहाँ पे काफी क्लियर पिक्चर है, यहाँ पे एक बार इसमें दिखा देता हूँ। फाइव मिनट के स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करना है। फाइव मिनट के स्ट्रक्चर ड्रॉ अगर आप यहाँ पे करोगे, बहुत ही इजी टू अंडरस्टैंड है। देखो पहला पुल बैक ये वाला है यहाँ पे और ये ब्रेक किया, राइट। बट आपको एंट्री नहीं लेनी क्योंकि आपके जोन पे टैप नहीं किया। जब जोन पे टैप करेगा तभी एंट्री लेनी है। दूसरी चीज, ये अगर आप पूरा जोन मार्किंग करोगे जैसे आपने कैंडलस्टिक फॉर्मेशन में किया तो आप कर सकते हो, बट उसमें भी क्या होता है, आपको एक चीज ध्यान रखनी है। देखो ये प्राइस आपका ब्रेक किया क्योंकि ठीक है आप एज अ चौक मान सकते हो इसको, बट दिक्कत ये कि यहाँ पे इंड्यूसमेंट होना चाहिए। इस लेग में कोई इंड्यूसमेंट नहीं है, और जब इंड्यूसमेंट नहीं है तो आपको क्या करना है, वेट करना है इंड्यूसमेंट का, तभी आप बना सकते हो। बट मार्केट ने यहाँ पे कोई भी इंड्यूसमेंट क्रिएट नहीं किया, क्योंकि प्रीवियस या तो पुल बैक अगर स्वीप किया हुआ होता तब भी आप बिना इंड्यूसमेंट के सेल कर सकते थे। यहाँ पे प्रीवियस क्लोजिंग दी है प्रॉपर, तो आपको इंड्यूसमेंट चाहिए बिल्कुल, राइट। अगेन मार्केट ऊपर गया, इस तरीके से जिगजैग पुल बैक किया और फाइनली यहाँ पे स्वीप कर दिया। जब स्वीप कर दिया तो जो पहला पुल बैक है वो ब्रेक होगा, वो आपका हो जाएगा चौक। अभी मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ डिटेल में। ये देखो प्रीवियस हाई आपका स्वीप किया, और जब प्रीवियस हाई स्वीप किया इसका मतलब लिक्विडिटी ग्रैब हो गई, और जब लिक्विडिटी ग्रैब होगी उसका मतलब आपको अब इंड्यूसमेंट की जरूरत नहीं है। इस केसेस में ध्यान रखो, लोअर टाइम फ्रेम में जब प्रीवियस हाई स्वीप होता है उस केसेस में इंड्यूसमेंट की जरूरत नहीं होती है, बट अगर क्लोजिंग इसके बाद हो जाती तो इंड्यूसमेंट की जरूरत पड़ती और आपको सेल करना पड़ता वहां पे इंड्यूसमेंट के बाद ही, जैसे यहाँ पे हुआ था। इस वाले स्ट्रक्चर और इस वाले में दोनों में फर्क है अगर आप नोटिस करोगे, राइट। ये वाला जो स्ट्रक्चर है इसमें जो प्रीवियस पुल बैक है उसमें क्या हुआ है, उसमें ये हुआ है कि आपका जो प्रीवियस स्ट्रक्चर हाई था उसकी क्लोजिंग दी है और यहाँ पे स्वीप किया है, तो स्वीप किया तो वहाँ पे इंड्यूसमेंट की जरूरत नहीं है। अगर बन भी आता तो अच्छी बात, नहीं बनता तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आप सेल कर सकते हो। मेन चीज लिक्विडिटी ग्रैब हो गई ना, ये इंडिकेशन होता है जब भी प्रीवियस मेन हाई या लो स्वीप होता है वो इंडिकेशन होता है लिक्विडिटी ग्रैब का, इस फ़र्स्ट अटेम्प्ट में क्लोजिंग दी है, इसका मतलब स्ट्रक्चर क्रिएट हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे किसी भी तरीके का कोई इंडिकेशन नहीं मिला है। यहाँ पे सिंपली अगर मार्केट कुछ इस टाइप से आकर के कोई स्मॉल पुल बैक बनाता, फिर यहाँ पे पुल बैक ले लेता, तब एक आप एंट्री बना सकते थे फॉर सेल के लिए, राइट। बट यहाँ पे कुछ नहीं हुआ ऐसा, यहाँ पे मार्केट ने स्वीप किया, तो इस केसेस में क्या कर सकते हो आप, सिंपली आप ब्रेक होगा जो फर्स्ट पुल बैक वो आपका हो जाएगा चौक, जो कि यहाँ पे क्रिएट हुआ। अब ये चौक हुआ माइनर सा, और जब भी आपको लोअर टाइम फ्रेम में होगे आपका फर्स्ट पुल बैक ब्रेक होगा, चाहे क्लोजिंग हो या स्वीप हो, वो आपका वैलिड चौक होगा। ये पीवाई टाइप होने के बाद में, बट हायर टाइम फ्रेम में ऐसा नहीं होता, हायर टाइम फ्रेम में क्लोजिंग होना जरूरी है। ये चौक स्वीप क्या आपका अनमिटिगेटेड ऑर्डर ब्लॉक कहाँ पे, ये वाला है, राइट। स्वीप क्या, स्वीप का मतलब ये चौक हो गया, राइट। ये चौक हुआ, चौक होने के बाद आपका अनमिटिगेटेड ऑर्डर ब्लॉक टाइप किया और यहाँ पे आप इसमें एंट्री बना सकते हो और आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो हाई के अबव रहेगा, इस वाले प्राइस पॉइंट के अबव, राइट। और जो आपका टारगेट रहेगा, एटलीस्ट टारगेट आपको यहाँ पे रखना होगा और फाइनल टारगेट आपने मेंशन किया था वन आवर के टाइम फ्रेम के हिसाब से जो उसका रिसेंट लो है। दूसरे केसेस में क्या हुआ, अगेन चौक किया, मार्केट ने अगेन नीचे की तरफ ड्रॉप किया और आप देखोगे जो प्रीवियस कैंडल उसको हाई स्वीप किया और ये अनमिटिगेटेड शैडो है, यहाँ पे आप नेक्स्ट एंट्री बना सकते हो इस टाइप से। इसका भी स्टॉप लॉस इसके अब अभी रखना होगा। तो ये दो पॉसिबल एंट्रीज है, यहाँ पे आप सेल बना सकते हो। और इस तरीके से अभी की जो करंट सिचुएशन है उसमें क्या हो रहा है, अगर आप देखोगे जो प्रीवियस की तरफ ऑर्डर ब्लॉक है, यहाँ पे मार्केट ने यहाँ पे टैप किया है, टैप करने के बाद स्मॉल रिएक्शन दिया है। इस केसेस में क्या होता है, सिंपली रिएक्शन देने के बाद में एक्चुअली इसको अगर आप रिफाइन करोगे तो ये जो शैडो है, आई एम सॉरी, ये शैडो है एक्चुअली, राइट। प्राइस ने टैप किया यहाँ से, यहाँ से रिएक्शन दिया। अभी आपको यहाँ पे कुछ भी करने की जरूरत नहीं है बाय या सेल करने की, सिंपली आपको क्या करना है, वेट करना है। ये डिमांड आपकी ब्रेक हो जाएगी, अगर ब्रेक होकर के इस तरीके से इंड्यूसमेंट क्रिएट करेगा, इसी जोन पे प्राइस अगेन आएगा, राइट। आप यहाँ पे सेल कर सकते हो इस वाले प्राइस पॉइंट पे। ये आपका हो जाएगा डिमांड टू सप्लाई, ये फ्लिप क्रिएट हो जाएगा, राइट। और इस तरीके से आप इसमें सेल का सेटअप बना सकते हो, राइट। तो ये पॉसिबल जोन है, पॉसिबल एंट्रीज हैं for buy and sell in a euro USD in higher time frame and lower time frame. आपको काफी समझ में आएगा कि स्ट्रक्चर को किस तरीके से मैपिंग करनी है हायर टाइम फ्रेम से लोअर टाइम फ्रेम में, एग्जीक्यूशन किस तरीके से, आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, काफी कुछ चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब चलते हैं दूसरे पेयर की तरफ।
जीबीपी यूएसडी सबसे पहले देख लेते हैं इसको एक डेली टाइम फ्रेम पर्सपेक्टिव से कि इसमें डेली टाइम फ्रेम में क्या पॉसिबल हो रहा है। देखो डेली टाइम फ्रेम में इसमें सिमिलर स्टोरी है, जैसा कि यूरो यूएसडी में हुई थी, सेम चीज़ है यहाँ पे। अगर आप नोटिस करोगे, प्रीवियस हायर हाई ब्रेक किया, हायर हाई कंफर्म किया, higher low break, again you have to wait for it to break this one. But इस केसेस में क्या हुआ, इंड्यूसमेंट आपका मार्केट ने ले लिया, जो कि यहाँ पे है, इंड्यूसमेंट ले लिया। इस सिंगल कैंडल ऑर्डर ब्लॉक पे आप इसमें बाय कर सकते हो। मार्केट पुल बैक करें, आप बाय कर सकते हो। टारगेट आप दिस हाई को, ये जो प्रीवियस मेन हाई है यहाँ पे आप इसको टारगेट कर सकते हो। ये होता है single candle order block. Single candle order block means जब इंड्यूसमेंट स्वीप कर दे या फिर किसी पीवाई पे टाइप करे और ये कैंडल इस तरीके से स्वीप करे, नेक्स्ट कैंडल इसके बाद और थर्ड कैंडल इसी जोन को मार्किंग मतलब मिटिगेट कर दे, आप वहाँ पे बाय कर सकते हो। ये होता है S C O B single candle order block, right. अगर इसी पिक्चर को हम वन आवर के टाइम फ्रेम में देखें, थोड़ा सा और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। देखो वन आवर के टाइम फ्रेम के अगर हिसाब से अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे तो यहाँ की डाउन साइड की तरफ कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि अनमिटिगेट हो, एवरीथिंग इज मिटिगेट है। तो आपका जो पहला पुल बैक है इसमें ये वाला है, ये भी आपका एज अ इंड्यूसमेंट का काम करेगा और जब मार्केट इसको ग्रैब करेगा तभी आप इसको एंट्री बना पाओगे, क्योंकि इसके नीचे कुछ भी ऐसा नहीं है जो अनमिटिगेटेड ऑर्डर ब्लॉक हो, राइट। अगर आप ये सोच रहे हो कि ये वाला ऑर्डर ब्लॉक है, ये बिल्कुल नहीं है, राइट, क्योंकि एक्चुअल कैंडल प्रीवियस वाली ये है, इन दोनों हाई अभी प्रोटेक्टेड हैं, इनको ब्रेक नहीं किया, तो ये कैंडल इसके बीच में बनी है जो कि ऑलरेडी मिटिगेट हो चुकी है, राइट। तो आपको ध्यान रखना है, मार्केट इंड्यूसमेंट लेगा तब आप इसमें बाय कर सकते हो। तो ये इसका पॉसिबल सिनारियो है जी पी एस टी में हायर टाइम फ्रेम से, राइट। इंड्यूसमेंट लेने के बाद आप यहाँ पे बाय कर सकते हो। और दूसरा एक चीज और ध्यान रखनी है, अगर आप स्ट्रक्चर वाइज देखते हो कि इसमें सेल का सेटअप भी बन सकता है शॉर्ट टर्म के लिए, क्योंकि ये इंड्यूसमेंट लिया, इंड्यूसमेंट लेने के बाद मार्केट ने आपके ऑर्डर ब्लॉक को मिटिगेट किया। I am sorry, this side यहाँ से आप शॉर्ट टर्म के लिए अगर सेटअप बनेगा तो आप यहाँ पे सेल कर सकते हो। फर्स्ट टारगेट आप यहाँ पे रखोगे और फाइनल टारगेट आप मेन लो को रखोगे, क्योंकि मेन लो स्वीप होने के बाद में फिर आपको चौक बॉक्स और फ्लिप देने के बाद आप इसमें बाय कर सकते हो, जो कि अगेन स्वीप होगा। तो उसके लिए आपको वेट करना होगा, बट अभी की जो सिचुएशन है उसमें आपको वेट ही करना है, या तो फिर ये लो ब्रेक हो या फिर यहाँ पे कोई स्ट्रक्चर लोअर टाइम फ्रेम में ऐसा क्रिएट हो जहाँ से आप इसमें शॉर्ट टर्म के लिए सेल कर सकते हो, राइट। क्योंकि अभी का जो प्राइस है वो रेंज में है।
तो ये आपका जीबीपीयूएसडी का एक ओवरऑल व्यू हो गया। और अभी कुछ बैंक निफ्टी का देख लेते हैं कि क्या पॉसिबल सिनेरियो है उसमें। देखो बैंक निफ्टी का एक सबसे पहले हायर टाइम फ्रेम में देखते हैं कि इसमें क्या हो रहा है। बैंक निफ्टी का अगर आप देखोगे मार्केट का जो ट्रेंड है वो बुलिश है और इसमें आपको सिंपल चीज़ें अगर आप देखोगे स्ट्रक्चर आपका प्रीवियस यहाँ पे हायर हाई बना, higher low, again higher high, ये higher low, break the structure here. Again आपको क्या करना है यहाँ पे हायर हाई कहाँ पे बना, अभी मैं आपको शो करता हूँ। देखो ये ब्रेक होने के बाद में आपका पहला पुल बैक कहाँ पे स्वीप किया, सबसे पहले आप देखोगे ये वाला, राइट, स्वीप किया। अब स्वीप करने के बाद में क्या होगा, आपका सिंपली हायर हाई कंफर्म हो जाएगा इस पॉइंट पे। ये आपका हायर लो हो जाएगा कि आपका लोएस्ट पॉइंट है, ये आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, अगेन हायर हाई कंफर्म हो गया। क्यों? क्योंकि मार्केट ने इंड्यूसमेंट ले लिया। इसमें भी सिमिलर चीज होगी जैसा कि जीबीपीयूएसडी में हुआ था कि आपका प्रीवियस लो यहाँ पे ब्रेक हो गया है, राइट। अगर यहाँ पे single candle order block confirm होता है तो आप यहाँ पे बाय कर सकते हो, अदरवाइज आपके पास जो जोन है वो यही है, अनमिटिगेटेड ऑर्डर ब्लॉक इस वाले प्राइस पॉइंट पे, राइट। तो अगर bank Nifty almost forty three thousand to eight you can say like forty four thousand around अगर बैंक निफ्टी आएगा तो आप यहाँ पे बाई की पॉसिबिलिटी देख सकते हो। और शॉर्ट टर्म के लिए अगर यहाँ पे कुछ भी ऐसा क्रिएट होता है आप डेफिनेटली सेल कर सकते हो यहाँ तक लेवल के लिए। अगर मैं इसको एक लोअर टाइम फ्रेम में देखते हैं तो इसको देखते हैं कि इसमें क्या पॉसिबल हो रहा है। अगर वन आवर के टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर आप देखोगे, ये तो आपका इंड्यूसमेंट लिया है। अगर वन आवर टाइम फ्रेम के हिसाब से देखोगे जो आपका प्रीवियस पुल बैक है ये वाला, जिसको मार्केट ने स्वीप किया है, जो कि इंडिकेशन है कि लिक्विडिटी मार्केट ने लिए, इंड्यूसमेंट लिया है। तो फर्स्ट आपका जोन है जो डिसीजनल जोन है वो आपका यही है जो कि मिटिगेट हो चुका है। इसका मतलब यहाँ पे आपको सेल की प्रोबेबिलिटी देखने को मिलेगी। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में चौक फ्लिप क्रिएट होगा, आप डेफिनेटली यहाँ पे सेल की पोजीशन बना सकते हो, राइट। देखो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार किस तरीके से आप यहाँ पे क्रिएट कर पाओगे। यहाँ पे आपका ये स्वीप किया, मिटिगेट किया। अब मिटिगेट करने के बाद आपको देखोगे ये आपका चौक हो गया। सिंपली आपको वेट करना है इंड्यूसमेंट का। इंड्यूसमेंट कहाँ पे है आपका, ये वाला, क्योंकि ये पुल बैक है, इस पूरा सिंगल लेग है जो कि मार्केट ने ग्रैब कर लिया है, राइट। ये इंड्यूसमेंट लिया। अब इंड्यूसमेंट लेने के बाद आपका देखोगे यहाँ पे रिएक्शन किस तरीके से मार्केट यहाँ पे रिएक्ट कर रहा है। आपका जो फर्स्ट अनमिटिगेटेड साइड हुआ है यहाँ पे जो कि मिटिगेट किया, राइट, क्योंकि इसके अलावा सब कुछ मिटिगेट है, कुछ ऐसा नहीं है जो अनमिटिगेट, सिर्फ आपको रिएक्शन मिलेगा तो यहीं पे मिलेगा। आपको जो रिस्क लेना होगा सेल के लिए वो यहीं पे बना सकते हो, राइट। और ये आपका डिसीजनल एंट्री है फॉर सेल, स्टॉप लॉस आप इसके ऊपर रखोगे।
और टारगेट आपका ये वाला लो रहेगा प्रीवियस एंड फाइनल टारगेट आपका ये वाला रहेगा। इस तरीके से इसमें जो पॉसिबल सेटअप है वो ये दिख रहा है इसमें बैंक निफ्टी में as per the five minute time frame right तो ये ओवरऑल व्यू है in a five minute time frame in a one hour to fifty five minute time frame ठीक है? तो इस तरीके से आप इसमें सेटअप बना सकते हो और ये डिसीजनल है राइट ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि अगर आप डेली टाइम फ्रेम देखोगे, ये लेने के बाद में आपका पुल बैक में भी अगर ये फील्ड होता है तो फिर इस हाई के अबव आप इसमें सेल कर सकते हो या फिर कंटिन्यू बाय भी। इसमें दोनों फिर सिनारियो रहेंगे यहाँ पे राइट बट अगर ये फेल्ड हो जाता है ये वाला सेटअप तो फिर हम शॉर्ट टर्म के लिए बाय करेंगे यहाँ तक के लिए एटलीस्ट फिर उसके बाद में डिसाइड करेंगे कि जैसा प्राइस का बिहेवियर होगा उसके बाद वो चीज़ डिसाइड होगी राइट क्योंकि उसमें फिर दो तीन सिनारियो बनेंगे। बट अभी की जो सिचुएशन है करंट सिचुएशन वो सेल की है आपके बैंक निफ्टी में as per the one hour five minute and daily time frame right तो अभी की जो स्ट्रक्चर और कंडीशन है वो सेल की है इसमें। अगर ये फेल होता है इन केस राइट अगर ये फेल भी होता है तो आपका ये स्ट्रक्चर ब्रेक होगा तो फिर जो भी आपका इंड्यूसमेंट यहाँ पे क्रिएट हो समथिंग कुछ भी मिटिगेट करे यहाँ पे तो आप इसमें बाय बना सकते हो। इंड्यूसमेंट ले मार्केट मिटिगेट करे और फिर कंटिन्यू इस तरीके से। ओके सो आई होप आपको काफ़ी कुछ आ, समझ आ गया होगा कि किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कौन सी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए। अभी स्टार्ट करते हैं कुछ क्वेश्चन आंसर सेशन और अभी एनालिसिस अभी और बिल्कुल नहीं करेंगे सिर्फ़ क्वेश्चन आंसर को रीड करेंगे वन बाई वन देखते हैं। और क्वेश्चन को आप रिपीट मत करिएगा अदरवाइज़ आप ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाओगे क्योंकि उसमें स्पैम डिटेक्ट हो जाएगा। तो एक पर्सन एक ही बार टाइप करे और जितना पॉसिबल हो सकता है देखते हैं। Nifty sir Nifty bank Nifty similar ही रहता है थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट रहता है बस सेम चीज़ें रहेंगी आप उसी के हिसाब से आप कर सकते हो एनालिसिस। एनालिसिस और ज़्यादा नहीं करेंगे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। गोल्ड का भी नहीं करेंगे इस बार। अगली बार जो वेबिनार करेंगे उसमें कवर कर करेंगे। अब जो है ना कम पेयर करेंगे लेकिन उसको डीप में करेंगे क्योंकि ज़्यादा पेयर कवर करने के चक्कर में उसको ज़्यादा सही तरीके से एनालिसिस नहीं हो पाता क्योंकि जल्दी करना होता है तो इसलिए कम पेयर पे ज़्यादा अच्छे से हम कर पाएँगे।
How to find mitigate and unmitigate sir जब इम्बैलेंस जहाँ पे अवेलेबल है तो वो अनमिटिगेटेड होता है और जहाँ पे इम्बैलेंस नहीं है तो वहाँ पे सिंपल है कि वो uh, मतलब मिटिगेट हो चुका है already. Why are you not using fifteen minute? आप फिफ्टीन मिनट भी यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप फिफ्टीन मिनट भी यूज़ करो, बट उसके साथ में one minute time frame use करना होता है। वन मिनट टाइम फ्रेम में दिक्कत ये आती है, थोड़ा सा दिक्कत ये रहती है कि काफ़ी एग्रेसिव टाइम फ्रेम होता है, हर कोई able not able to handle that situation in a one minute time frame because price move very fast in a one minute time frame in a stock market, forex market, crypto market, every market, right? इसलिए अगर आप one hour and five minute का कॉम्बिनेशन यूज करोगे तो काफी ज्यादा सही रहेगा आपके लिए। Deeper pull back, deeper pull back के ऐसा कुछ नहीं, मतलब एक लार्जर पुल बैक होता है उसी को बस बोलते हैं, मतलब जो कि एक्चुअल में एक लार्जर होता है शेप एंड साइज में। मैं आपसे एसएमसी का कोर्स करना चाहता हूँ, डिटेल दें। डिटेल आपको टेलीग्राम चैनल पे आप जा करके वहाँ पे टेक्स्ट मैसेज कर सकते हो, आपको डिटेल मिल जाएगी। How to analysis with volume, volume का इतना ऐसा ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको हाई वॉल्यूम पेयर पे ही करना है, तो वहाँ पे ज़रूरत नहीं आपको बार बार चेक करने की या फिर देखने की। आप सिंपली जो भी टॉप के पेयर्स हैं, आपके टॉप के जो भी स्टॉक रहते हैं या फिर टॉप के पेयर जिनमें भी आप करते हो उन्हीं को यूज़ करो। टॉप टेन, टॉप फाइव, कोशिश करो टॉप फाइव जो है उनमें ही ट्रेड करो। गोल्ड का नेक्स्ट वेबिनार में बनाएंगे वीडियो रिकॉर्डिंग। ये सर वीडियो रिकॉर्ड की है और इसको हम जल्द से जल्द अपलोड कर देंगे यूट्यूब पे। लिक्विडिटी स्वीप होने पर स्ट्रक्चर कैसे शिफ्ट होता है एक ट्रेडिंग मार्केट में? लिक्विडिटी स्वीप पे जब होता है, जब आपका मेन हाई येलो स्वीप होता है, उसके बेसिस में आपका हाई लो मतलब स्ट्रक्चर स्वीप होता है, शिफ्ट होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा।
लाइक ये बेरिश स्ट्रक्चर है, राइट। ये आपका higher high, sorry lower high, lower low, again lower lows, ये आपका इंड्यूसमेंट दिया, ये आपका लोअर हाई, अगेन ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ। अब उस केसेस में समटाइम क्या होता है, मार्केट आपका ऊपर गया, इस वाले हाई को स्वीप कर देता है यहाँ से, फिर नीचे आ जाता है मार्केट। उस केसेस में क्या करोगे, ये आपका लोअर हाई हो गया, ये आपका, अ, लोअर लोस हो गया, लोअर हाई हो गया। अब ये लोअर हाई थोड़ा ना होगा क्योंकि इसने इसको ब्रेक कर दिया है, इससे कभी भी हाई ऊपर नहीं हो सकता। लोअर हाई पिछला जो हाई है उससे ऊपर थोड़ी ना हो सकता है, उससे नीचे ही रहेगा। तो उस केसेस में क्या होता है, ये स्वीप होता है, तो ये वाला यहाँ से यहाँ ट्रांसफर हो जाता है और ये आपका वैलिड होता है। तो ये जो एक्चुअल में जो पूरी लैग बनती है वो कुछ इस टाइप से बनती है, इस तरीके से, ये वाला, क्योंकि ये वाली जो लैग होती है ये पूरी ट्रांसफर हो जाती है इधर के लिए, राइट। कोरिलेशन के बारे में बताएँ, कोरिलेशन आपको इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप अपने जो भी ट्रेड करते हो जिस पेयर में भी, जिस स्टॉक में भी, एक दो बस उन पे ट्रेड करो, ज़्यादा फोकस मत करो। मल्टीपल फोकस करोगे तो फिर दिक्कत होती है, कम पे करोगे तो ज़्यादा अच्छा फोकस कर पाओगे। इतने सारे क्वेश्चन है, आप प्लीज़ वन बाई वन पूछोगे तो ज़्यादा सही रहेगा। How to analysis fundamental, sir fundamental, uh, मुझे उतना ज़्यादा आइडिया नहीं है उसके बारे में, तो मैं यूज़ भी नहीं करता उसको। सिंपली आप चार्ट के बेसिस पे ही, अ, टेक्निकल जो भी है आपको समझ आता है उसके बेसिस पे ही ट्रेड लो, क्योंकि जो भी प्राइस दिखेगा वो चार्ट पे ही दिखेगा। फंडामेंटल चेंजेस होते रहते हैं, उसको में ज़्यादातर मैनिपुलेशन होती है। How many pairs we need to focus in a day? 2 pair are maximum, otherwise you have to focus on one pair only. What is SMC? SMC smart money concept. Main thing, uh, to identifying the liquidity in a smart money concept.
इतने सारे क्वेश्चन आप प्लीज़ वन बाई वन पूछोगे तो मैं आंसर दे पाऊंगा, इतना रीड करने में प्रॉब्लम हो रही है। ओके, फिलहाल मैं अभी इसको फिनिश करता हूँ क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस इतने सारे एक ही साथ लोग पोस्ट कर रहे हैं तो उसको रिप्लाई करना काफ़ी पॉसिबल नहीं है सबके लिए। अगर आप वन बाई वन करोगे तो ज़्यादातर मैं क्वेश्चन कवर अप कर पाऊंगा, लेकिन मैक्सिमम लोग मल्टीपल टाइम्स उसको पोस्ट कर रहे हैं जिससे पढ़ने में काफ़ी दिक्कत हो रही है। Okay, everyone. So I think we should uh, finish this uh, session. And if you late join, no need to worry. I will upload on YouTube as soon as possible. And thank you so much to watch this uh, beautiful webinar. And have a nice day and have a nice great weekend, everyone. Thank you, everyone.